दोस्तों इस वीडियो में आप 10 ऐसे हॉरिवल फैक्ट को जानोगे जो आपको हैरान कर देगा आपने ये जरूर सुना होगा कि मंगल ग्रैपर हुमन सिविलाइजेशन संबह है लेकिन क्या आप जानते हैं कि मंगल ग्रैपर हुमन सिविलाइजेशन सुरू करने के लिए कम से कम 110 लोगों को मार्स पर भीजना पड़ेगा फैक्ट नमबर 9 ये फोटो देखिए कि आप बता सकते हैं कि ये किस चीज का फोटो है अश्ट्रेलिया में एक ऐसा टाइम आता है जिसका नाम है स्पाइडर सीजन और ये कुछ और नहीं बलकि इस्पाइडर वेप्स हैं ये दूसरी फोटो है इसपाइडर सीजन की Fact number 8, क्या आप जानते हैं कि NASA ने एक ऐसा perfume बनाया है जिसका नाम है EOD Space, इसका मतलब है smell of space, इस perfume की जो smell होगी वो ऐसी योगी जैसी space में smell होती है Fact number 7, आपने Scorpion नाम की जानवर के बारे में तो सुना ही होगा, ये एक बहुत ही unique type का जानवर है और ऐसा इसलिए क्योंकि एक Scorpion अपनी सांस 6 दिन तक रोक सकता है और ये almost हर तरह के वातावरर में survive कर सकता है और ये light में glow भी करता है Number 6, क्या आपको पता है कि हम जो batteries use करते हैं उसे अगर हम freezer में store करते हैं तो इनकी life line बढ़ जाती है मतलब सिर freezer में रखने से उनका life line बढ़ जाता है Number 5, अगर मैं आप से पूछूं कि इस दुनिया की सबसे सूखी जगह कौन सी है तो आप बोलेंगे कि कोई रेगिस्तान होगा लेकिन ऐसा नहीं है इस दुनिया की सबसे dryest जगह है अंटारिका dryest valleys और यहां पर 2 million सालों से बारिस नहीं हुई है मतलब 2 million साल पहले यहां पर technology की help से कुछ सेकेंड में ही कई सारे photos खीच लिये जाते हैं लेकिन कि आपको पता है कि जो photos सबसे पहले खीची गए थी उसको खीचने के लिए करीब 8 घृटे का समय लगा था fact number 2 एक आदमी था जिसका नाम थविल हैज और इस आदमी को एक और नाम से जाना जाता था और वो है snack man क्योंकि इस इंसान ने अपने आपको 172 अलग-अलग snakes से कटवाया था और वो इसलिए ताकि वो snakes के venom से अपने आपको immune कर ले और फिर ये अपना blood उनको donate कर सके जिनको snakes ने काटा हो इन मज़ेजार बात यह है कि इन्होंने 172 snake bite को survive कर लिया fact number 1 यह एक बहुत ही amazing event है एक बार एक आदमी को suicide करना था तो वो अपना suicide letter लिखने लगा और अपना suicide letter लिखने में उस इंसान ने पूरे 5 साल लगा दिये मतलब 5 साल तक वो अपना suicide letter ही लिखता रहा और उस suicide letter में 1905 pages थे जिसमें उस इंसान ने बताया था कि life कितनी meaningless है और 5 साल बात जब उन्होंने पूरा letter लिख लिया फिर suicide कर लिया अगर वीडियो पसंदा तो वीडियो लाइक करना ना बोले और चैनल को subscribe जरूर कर लें thanks for watching this video